Hello hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी study को मज़े में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, सुबह के 5 बजे हैं, मेरे दिन की स्टार्टिंग हो गई है भगवान जी को देखते हुए। तो राधा कृष्ण जी का मेरे पास एक स्टिकर था तो उसे मैंने यहाँ लगा रखा है, क्योंकि जब भी मॉर्निंग में उठते हैं तो सबसे पहले लाइट को ऑन करते हैं और जैसे ही लाइट ऑन करते हैं तो सबसे पहले भगवान जी के दर्शन होते हैं। तो फ्रेंड्स, दर्शन करने के बाद अब चलते हैं अपने डेली रूटीन का फर्स्ट काम स्टार्ट करने के लिए, ब्रशअप करने के लिए। तो थोड़ा सा फ्रेश हो लेते हैं, फेस वॉश वगैरह कर लेते हैं जिससे कि हमारा हुलिया थोड़ा सा अच्छा हो जाए। Then उसके बाद अपने study टेबल पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं study टेबल पर बैठ कर के नहीं, आज मैं अंदर रूम में ही बैठ कर के study करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी मेरा study का फर्स्ट लॉट स्टार्ट होने जा रहा है और जैसे कि आप लोगों को पता है यूपी पैट की डेट अब बहुत ज़्यादा पास में आ गई है, तो अपनी study को थोड़ा सा स्पीड भी देनी है और साथ ही साथ में ऐसी चीज़ें भी पढ़नी है जो कि हम ज़्यादातर चीज़ों को छोड़ देते हैं। तो अभी मैं हिंदी को लेकर के बैठी हूँ। हिंदी में भी आज मुझे पर्यायवाची, विलोम शब्द, एनार्थ, अनेकार्थी शब्द, इस तरीके के शब्द मैं आज पढ़ रही हूँ। कुछ नहीं, अभी 10 दिन बचे हैं, 10 दिन में भी अगर मैं 15-15 सारे शब्द देखूँगी तब भी कवर हो जाएंगे। तो क्योंकि हमें सारे तो नहीं देखने होते हैं, कुछ कुछ हमें ऐसे लगते हैं ना कि हाँ ये वाला एग्ज़ाम में आ सकता है, ये वाला एग्ज़ाम में आ सकता है, मैं उन्हें ही देखती हूँ। तो आज थोड़ा सा मुझे ज़्यादा टाइम लग जाएगा क्योंकि आज फर्स्ट डे है तो मुझे छांटने हैं। आज मैं क्या करूँगी, सबसे पहले तो मैं टिक लगा लूँगी, हाईलाइट कर लूँगी कि मुझे कौन-कौन से वर्ड पढ़ने हैं। तो उसके बाद मैं 10-10 डेली डेली मैं याद करूँगी और मेरा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हिंदी में मेरा टाइम चला गया था, कंज्यूम हो गया था लगभग 2 घंटे, क्योंकि मुझे आज वर्ड छांटने थे। फिर उसके बाद मैंने आज 10-10 मैंने विलोम शब्द और 10 पर्यायवाची मैंने देखे हैं। फिर उसके बाद मेरी जो जीएस की नोटबुक थी जिसमें मैं डेली हैंड नोट्स बनाती जा रही थी, तो वो मैंने रिवीजन किया, क्योंकि मैं सिर्फ नोट डाउन करे जा रही हूँ, नोट डाउन करे जा रही हूँ, उनका रिवीजन नहीं कर रही हूँ, तो वो भी बेकार है पढ़ना। तो इस वजह से उनका मैंने रिवीजन किया। तो फ्रेंड्स, उसके बाद अभी ये 10 बज रहे हैं और अभी मैं ऊपर आई थी कपड़े डालने के लिए। तो यहाँ मैंने देखा कि नाइन ओ क्लॉक वाले जो फ्लावर्स होते हैं उन्होंने काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग कर रखी थी। तो मैंने, मेरा मन हुआ कि वीडियो थोड़ी सी ले लेती हूँ, तो मैंने ले लिया। ग्रीनरी और ग्रीनरी के साथ साथ थोड़े थोड़े फ्लावर दिख रहे थे, तो बहुत ही अच्छा सा लग रहा था। फिर नीचे आने के बाद मैंने घर के जो बेसिकली काम होते हैं वो वाले काम किए। फिर उसके बाद मैं अभी यहाँ डस्टिंग कर रही हूँ, मतलब कि झाड़ू वगैरह कर रही हूँ, क्लीनिंग सॉरी।
क्लीनिंग वगैरह भी कर ही लेती हूँ, क्योंकि काम भी हमें ही करना होता है। और ये काम ना जितना जल्दी घर, अगर आप लोग घर पे रह रहे हैं तो जितना जल्दी हो जाए उतना ही अच्छा होता है, क्योंकि पता नहीं होता कब कौन आ जाए। हाँ, अगर जो लोग पीजी में रहते हैं, जो लोग स्टूडेंट अलग रहते हैं आउट ऑफ सिटी, तो उन लोगों के लिए तो ठीक है कि किसी भी टाइम अपना ब्रेक लो study से, उस समय पे कर लो, है ना। लेकिन अगर आप लोग घर पे रह कर के study कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ नहीं करनी होती है, आपको फिर टाइम से ही सारी चीज़ें मैनेज करनी होती हैं। तो मैं क्या करती हूँ, डेली के डेली ऐसे किवाड़ के पीछे हुआ, जंगले पे हुआ, तो मैं झाड़ू साथ के साथ में मारती जाती हूँ। उससे क्या होता है, जाले वगैरह नहीं होते हैं और एक दिन ज़्यादा प्रेशर नहीं होता है कि ज़्यादा काम, घर गंदा नहीं होता है, डेली का डेली क्लीन होता जाता है। तो फ्रेंड्स, घर के सारे मैंने काम किए थे जिसकी मैंने वीडियो शूट नहीं की। और अभी टाइम हो रहा है लगभग बारह बज रहे हैं दोपहर के। मैं नहा धो करके, खा पी करके जो भी मेरे काम होते हैं पर्सनली सभी काम फ्री करके अभी बैठी हूँ, मैं study करने के लिए बैठ रही हूँ। और आज के दिन का ये सेकंड स्लॉट है। और आप लोगों को, ज़्यादातर लोगों को पता होगा कि दिन में मेरे को अच्छा खासा टाइम मिल जाता है, मेरे घर पे कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता है, इसीलिए मैं दिन का टाइम ज़्यादातर अपना study में निकालती हूँ। और इसी वजह से मैंने लाइब्रेरी भी ज्वाइन नहीं की हुई है, क्योंकि मैं घर पे आराम से मेरे को टाइम मिल जाता है, कोई भी डिस्टर्बेंस वाला नहीं होता है। सभी लोग अपने अपने काम धंधों में, जो जो कार्यस्थल हैं उन लोगों के, वो सभी लोग अपने अपने कार्यस्थल पर चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी मैं पहले करूँगी मैथ की प्रैक्टिस, क्योंकि मैथ करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर मैथ नहीं करेंगे तो मैथ तो हमारा ऐसा है कि अगर हम मैथ को टाइम नहीं देंगे तो मैथ हमें टाइम नहीं देगा, मैथ फिर हमारी बजा देगा। इस तरीके से मेरे साथ तो ऐसा है कि अगर मैं टाइम मैथ की प्रैक्टिस छोड़ दूँ तो मैथ मेरे दिमाग से बिल्कुल ही स्किप होने लगता है। तो चलो फ्रेंड, जब तक मैथ को सॉल्व करते हैं तब तक अपने कुछ प्रीवियस वीडियो के कमेंट पर बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, एक सिस्टर का कमेंट था कि आप यूपी पैट के लिए करंट अफेयर कहाँ से पढ़ रहे हो। तो सिस्टर मैं बता दूं, मैं यूपी पैट के लिए करंट अफेयर में targetwithalok के जो रवि सर है, रवि तिवारी सर, मैं वहाँ से पढ़ रही हूँ। वो तीन तीन मंथ की करके करंट अफेयर कराए हैं और स्टैटिक जीके भी रवि सर करा रहे हैं। तो मुझे वहाँ से ठीक लगता है, मैं वहीं से करती हूँ, क्योंकि अगर हम डेली डेली का पढ़ेंगे तो हमारा अब हमारे पास टाइम नहीं है कि हम डेली डेली का करंट अफेयर पढ़ें और हम डेली डेली का कवर कर लें। अब हमें ऐसा ही करना होगा, या तो पूरी साल का जो मैराथन होती है करंट अफेयर की वो वाली देखनी पड़ेगी, उसका हमें दो से तीन बार रिवीजन करना पड़ेगा, या फिर आप थ्री थ्री मंथ का करके और उनका अच्छे से रिवीजन करते रहो तो हो पाएगा करंट अफेयर। तो मैं अभी targetwithalok सर है, मैं वहीं से कर रही हूँ, जो रवि तिवारी सर हैं, targetwithalok YouTube channel है वहाँ से।
और फ्रेंड्स ये उसके बाद मैंने ब्रेक लिया था, अब ये चार बजे का टाइम है तो मैं कपड़े उतार लाई थी ऊपर से क्योंकि फिर ज़्यादा धूप में ख़राब हो जाते कपड़े। और फिर मैं साथ के साथ में फ़ोल्ड कर दे रही हूँ क्योंकि अगर मैंने एक साइड में रख दिए ना चेयर वगैरह पे तो वहाँ ढेर लगता जाएगा, कपड़ों का पूरा पहाड़ बनता जाएगा और फिर घर भी बहुत मैसी सा लगता है, गंदा सा लगता है। उसके बाद ना फ्रेंड्स मैंने थोड़ा सा ब्रेक लिया था और आज आटा पिस करके आया था तो वो ट्रांसफ़र किया था मैंने कंटेनर में तो इस वजह से मेरे सूट पर थोड़ा सा वही वाइट वाइट आटा लग गया था। तो मैं आटा को ही साफ़ कर रही थी। उसके बाद अब बैठ रही हूँ आज के दिन का थर्ड स्लॉट स्टार्ट करने के लिए और सबसे पहले मैंने वॉच में टाइम स्टार्ट कर लिया है और टाइम मैं लगा लेती हूँ कभी कभी जब मेरा मन करता है तब और कभी कभी मैं भूल जाती हूँ कि हाँ मुझे स्टॉप वॉच में टाइम भी स्टार्ट करना है मुझे कि आज के दिन में मेरी कितनी study हो पाई है। इस वजह से मैं खुद ही भूल जाती हूँ कभी कभी लगाना तो इस वजह से मैं फिर दिखाती भी नहीं हूँ कि आज मैंने कितना टाइम की है, कितने टाइम नहीं की है। और वैसे भी मैं कितना भी टाइम पढ़ूँ, अगर मैं धोखा भी दूँगी तो मैं अपने आप को धोखा दूँगी, है ना? तो इस वजह से मैं इन सब चीज़ों में दिखाने में बिलीव नहीं रखती। तो फ्रेंड्स अभी मैं पढ़ रही हूँ जियोग्राफी जियोग्राफी के नोट्स बना लेती हूँ और उसके बाद देखते हैं आगे क्या करना है मुझे। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग बहुत छोटा सा है, इतना सा ही है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। ब्लॉग पसंद आया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और फ्रेंड्स आप लोगों से मुझे शिकायत थी कि आप लोग वीडियो को वॉच करते हैं बट वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो को वॉच कर लिया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक भी करा करिएगा। तो फ्रेंड्स जियोग्राफी के नोट्स बनाने के साथ साथ मैं इस वीडियो का अब मैं कर रही हूँ एंड। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। Thank you, bye bye.